मर जाना पर डॉक्टर के पास बिल्कुल मत जाना। आज से पाँच हजार साल पहले चरक, वाग्भट और सुश्रुत ऋषि ने यह वार्निंग दे दी थी, पर क्यों, जबकि वो खुद भी डॉक्टर या चिकित्सक थे? ऐसी क्या बात थी कि उन्होंने कहा कि मरना ज़्यादा अच्छा है बजाय कि डॉक्टर के पास जाने के। इस चीज़ को जानने के लिए आज हम तीन पॉइंट के ऊपर बात करेंगे। सबसे पहले वो कौन सी वार्निंग है जिसे चरक, सुश्रुत और वाग्भट ऋषि ने दिया है। दूसरा, वो ऐसे कौन से डॉक्टर हैं जिनके पास जाना मतलब मौत का सामना करना। और नंबर तीन, ऐसे डॉक्टरों को आप कैसे पहचान सकते हैं या उनसे कैसे बच के रह सकते हैं। इसलिए इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए। स्वागत है आप सभी का oj ayurveda में, जहां हम बात करते हैं शुद्ध आयुर्वेद की, जो कि आयुर्वेद के शास्त्रों में लिखा हुआ है। इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। संस्कृत में एक श्लोक है, वैद्यराज नमस्तुभ्यम यमराज सहोदरः यमस्तु हरति प्राणान वैद्यो प्राणान धनानि च। अर्थात वैद्यराज उस डॉक्टर को नमस्कार जो कि यमराज के भाई हैं। यमराज तो केवल एक समय पर जान ही लेते हैं, पर डॉक्टर या वो वैद्य पैसा और जान दो की दोनों चीजें ले लेते हैं। ऐसे वैद्यों के बारे में चरक ऋषि वार्निंग देते हुए कहते हैं कि देवराज इंद्र का जो हथियार है, जिसे कि वज्र कहा जाता है, वो सबसे ताकतवर हथियार या शस्त्र माना जाता है। वो एक टाइम पे सिर पे गिर जाए तो चलेगा, मनुष्य एक बार आग में जल जाए तो भी चलेगा, पर ऐसे डॉक्टरों से इलाज कराना मतलब मौत का सामना करना। और उन डॉक्टरों को या वैद्यों को आचार्य चरक अधर्मी, पापी और उनसे बात करना मतलब नरक जाने के बराबर खराब माना है। तो आचार्य चरक ने इतने कड़क शब्द का प्रयोग क्यों किया या फिर ऐसे डॉक्टरों का बायकॉट क्यों किया? तो चलिए जानते हैं वो ऐसे कौन से डॉक्टर या वैद्य हैं जो कि मौत के बराबर हैं। उन सभी के लिए आयुर्वेद में एक शब्द का प्रयोग हुआ है, उसका नाम है छद्मचर। अर्थात ऐसे लोग जो खुद डॉक्टर या चिकित्सक नहीं हैं, पर अपने नाम के आगे डॉक्टर या चिकित्सक लगाकर इलाज करते हैं। आज के ज़माने के हिसाब से बात करें तो ऐसे लोग जो इंटरनेट या यूट्यूब या फिर सोशल मीडिया पर बहुत बड़े ज्ञानी बने घूम रहे हैं। ऐसे सभी लोग जो कहते हैं दो दिन में कैंसर ठीक, एक दिन में डायबिटीज़ ठीक, पंद्रह दिनों में जोड़ों का दर्द ठीक, ऐसे सभी लोग जिन्होंने न आयुर्वेद को कभी पढ़ा है न कभी आयुर्वेद का ज्ञान लिया है, केवल दो चार नुस्खे यहाँ वहाँ से पढ़ के उसके आधार पे जो चिकित्सा करते हैं, ऐसे सभी के सभी वैद्य या डॉक्टर छद्मचर हैं और वो सभी के सभी यमराज के भाई हैं और उनसे आचार्य चरक बच के रहने के लिए कहते हैं। दूसरी बात, ऐसे सभी लोग जिन्होंने ना तो पेशेंट को देखा, ना बीमारी को देखा, ना कि वो बीमारी हुई क्यों है उसके कारण को समझा, सिर्फ बीमारी का नाम सुन के YouTube, internet, social media या हर जगह प्रचार करते हैं कि पंद्रह दिनों में किडनी ठीक, बिना देखे शर्तिया इलाज, ऐसे सभी के सभी लोग यमराज के भाई हैं या फिर जानलेवा छद्मचर वैद्य हैं। आप इसमें उन लोगों को या ऐसे चैनल्स को भी शामिल कर सकते हैं जो कि आयुर्वेद के बारे में कुछ नहीं जानते पर आयुर्वेद की लंबी लंबी एडवाइस देते रहते हैं, जो कि सच में आयुर्वेद की एडवाइस नहीं है। जैसे कि चार ग्लास सुबह उठकर पानी पियो, या फिर गर्मियों में दही खाओ क्योंकि दही ठंडा होता है, या कमर दर्द है तो सिर्फ मेथी खा लो, सौंठ खा लो, जबकि उन्होंने ना तो बीमारी देखी ना बीमारी का कारण समझा, और लंबी लंबी हाँकना चालू, एक दिनों में बाल लंबा, दो दिनों में बीमारी ठीक। वो सभी लोग, वो सभी चैनल और ऐसे सभी लोग जो आयुर्वेद के नाम पर, जबकि आयुर्वेद को बिल्कुल नहीं जानते, पर लोगों को गलत एडवाइस देते हैं, जैसे कि ज़्यादा हरे पत्ते की सब्जियां खाओ, ज़्यादा से ज़्यादा पानी पियो, रोज़ दही खाओ, या फिर अंकुरित चीज़ें खाओ। ये सभी चीज़ें आयुर्वेद में बिल्कुल नहीं लिखी हैं और लोग सिर्फ आयुर्वेद का नाम चिपकाकर आपको इसकी गलत जानकारी देते हैं। और ऐसे भी लोग जो कि आपको YouTube पे मिल जाएंगे कि बस दो दिनों में बाल लंबे, एक दिनों में घुटना ठीक, अड़तालीस मिनट में कैंसर ठीक, लहसुन खाकर धमाल, न जाने क्या क्या। तो उन सभी लोगों से बचकर रहना चाहिए क्योंकि वो सभी लोग चिकित्सक नहीं हैं, उन्हें आयुर्वेद का ए बी सी डी भी नहीं पता और आयुर्वेद के नाम पर सिर्फ धंधा या बिजनेस करते हैं। तो कोई भी कंपनी, कोई भी व्यक्ति अगर आपको आयुर्वेद का नाम लेकर ये कहे कि हम बिना रोगी देखे या सिर्फ बीमारी का नाम सुनकर बीमारी ठीक करते हैं, तो समझ जाइए ये वही डॉक्टर है जो कि यमराज का भाई है। तो आप इस तरह के डॉक्टरों से कैसे बच सकते हैं? नंबर एक, आपको कोई भी आयुर्वेद की एडवाइस दी तो उसे सबसे पहले पूछिए कि क्या वो सच में आयुर्वेद का डॉक्टर है। अगर आयुर्वेद का डॉक्टर है तो वो उसका प्रूफ दे या अपना रजिस्ट्रेशन बताए। अब आयुर्वेद का डॉक्टर होना ही क्यों जरूरी है?
क्योंकि आयुर्वेद सीखने के लिए कम से कम साढ़े पाँच से छः साल की पढ़ाई करनी पड़ती है। सभी संहिताएं, शरीर विज्ञान, मॉडर्न, ये सभी पढ़ना पड़ता है। उसके बाद भी जाकर लगातार अध्ययन करते रहना पड़ता है। तो आयुर्वेद की एडवाइस उसी से लीजिए जो खुद आयुर्वेद का डॉक्टर हो। दूसरी चीज, आयुर्वेद का प्रमाण मांगे। अगर कोई आपको ये झूठ भी कहता है कि ठीक है वो आयुर्वेदिक डॉक्टर है, वो सब कुछ जानता है, तो वो आपको जो कुछ भी एडवाइस दे रहा है उससे हमेशा पूछिए आयुर्वेद में कौन से ग्रंथ में या कौन सी संहिता में यह जो चीज़ आप बता रहे हैं वो लिखी है। ऐसा करने से ये होगा, अगर वो सच में जानकार होगा तो सही रेफरेंस बताएगा, अगर उसे आयुर्वेद की बिल्कुल जानकारी नहीं होगी तो वह वहाँ से नौ दो ग्यारह हो लेगा। तीसरी चीज़, जो बातें सुनने में अच्छी लगती हैं वो सच भी हो ऐसा ज़रूरी नहीं। जैसे कि आपको बहुत से लोग मिल जाएंगे कि सिर्फ एक ये चीज़ हमने खा ली और ऐसा हो गया, या हमने ये कर दिया और वैसा हो गया। तो उन सभी लोगों से आप प्रमाण मांगे कि भाई आप जो ये क्लेम कर रहे हैं कि ऐसा हुआ है वैसा हुआ है, उसका कोई पेशेंट आपने ठीक भी किया है या आपने कहीं देखा भी है। तो इंटरनेट पर या आजकल माया जाल की दुनिया में जबकि ऐसे छद्मचर या यमराज के भाई, ऐसे डॉक्टरों की या ऐसे लोगों की संख्या बहुत बढ़ गई है, तो उस जमाने में थोड़ा संभल कर और बचकर ही रहिए, क्योंकि आयुर्वेद बड़े धोखे हैं इस राह में। यह भी बात जानना जरूरी है। आयुर्वेद में कहीं भी ऐसा क्लेम नहीं किया गया है कि बिना देखे रोगी की चिकित्सा कर दो या सिर्फ कोई एक नुस्खा दे दो और ठीक हो जाएगा। आयुर्वेद में चरक ऋषि कहते हैं पुरुषम पुरुषम वीक्ष्य, अर्थात हर एक व्यक्ति अलग है, हर एक बीमारी का कारण अलग है और हर एक व्यक्ति का इलाज अलग से किया जाना चाहिए। इसलिए एक नुस्खा जो किसी एक व्यक्ति पे काम करेगा वो जरूरी नहीं है कि दूसरे पर भी करे। इसलिए आयुर्वेद कहता है कि इलाज सिर्फ और सिर्फ तभी करें जब रोगी की जांच कर लें, आयुर्वेदिक पद्धति से जांच, जैसे कि नाड़ी, पेट, लीवर, किडनी, इन सब की जो आयुर्वेदिक पद्धति से दर्शन, स्पर्शन, प्रश्न करके जो जांच होती है उसके बाद ही इलाज करने के लिए कहा गया है। आज के ज़माने में चारों तरफ जब छद्मचर या ऐसे लोग जिन्हें आयुर्वेद का कुछ नहीं पता पर आयुर्वेद के नाम पर धंधा कर रहे हैं, तो ऐसे लोगों से बचकर रहना बहुत ज़रूरी है। यह जानकारी संभव हो तो दूसरों के साथ भी शेयर करें और उन्हें बताएं कि सच में आयुर्वेद क्या है और आयुर्वेद के नाम पे धंधा करने वाले लोगों से वो कैसे बच सकते हैं। आयुर्वेद की ऐसी ही सही जानकारियों के लिए YouTube पर oj ayurveda इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।